तीन साल पहले तक जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था, वो अब हो गया है। अंतरता सुनिश्चित करने में मदद के लिए बोर्डिंग तलाशी करने और नियंतरण करने की रड़नीती पर काम किया गया। अमेरिकी नौसेना सिंट्रल कमांड ने कहा कि ये प्रशिक्षन इसमें भाग लेने वाले सुरक्षाबलों की समुद्वी टीमों के बीच सूचना के आदान प्रदान को बढ़ाएगा। ये युद्धा भ्यास सितंबर 2020 में युएई और बहरीन के इसराइल के साथ राजनाइक समंध कायम होने के बाद हुआ है। इसराइल के साथ समंधों को सामाने करने के लिए ये समझोता किया गया था। तब से इन खाड़ी देशों और इसराइल के बीच कोटनी तिक, सैने और खुविया संपरकों का गहन आदान प्रदान हुआ है। कुछ मत्भेदों के बावजूद भी इन सभी देशों के हित इरान के संदर्व में एक हो जाते हैं। ये सभी देश इरान की गतविधियों को लेकर सवाल उठाते रहे हैं। इसराइल की खुफिया एजनसी मोसाद के प्रमुख ने बहरीन का साथवजनिक दोरा किया था और अक्टूबर में UAE की वायुसेना के कमांडर पहली बार इसराइल दोरे पर पहुँचे थे। हाल ही में इरान ने भी हरमुज जल डमरू मध्य के पूर्व में अपनी नौसेना के अभ्यास का एलान किया था। इरान खाडी क्षेत्र में अमेरिका और अन्य पस्चिमी नौसेनाओं की उपस्थिती का कड़ा विरोधी रहा है। मुहमद रजा पहलवी शाह के शासन के दोरान इस इलाके में इरान की नौसेना का वर्चा सुथा। 1989 में इस्लामिक करांती के बाद से इरान खाडी के अरब देशों से अमेरिकी सेनाओं को इस इलाके से निकालने के लिए कहता रहा है। इरान का कहना है कि खाडी की सुरक्षा के लिए वो स्वाभाविक भागिदारी रखता है लेकिन उसकी सलाह बेअसर रही क्योंकि खाडी के छे अरब देश अमेरिकी सेनाओं का वहां स्वागत करते रहे हैं। सौधी अरब बहरीन और सैयुक तरब अमीरात इरान और उसके इसलामिक रिविलिशनरी गार्ड कोर को लेकर हमेशा संदेह में रहे हैं। वो इरान को लेकर सतर्क रहते हैं क्योंकि इरान ने अंतराष्ट्रिय प्रितिबंधों का उलंगन करते हुए मध्यपूर में ताकतवर छद्म मिलिशिया गुटों का नेटवर्क तयार किया है। सौधी अरब 6 बरसों तक यमन में हवाई हमले करने के बावजूद भी इरान के समर्थन वाले हूती विद्दोहियों को हरा नहीं पाया। लिबनान में हिजबुल्लाह पहले से ज्यादा मजबूत हो गया है। इसराइल भी इरान के परमाडु का रिक्रमों को लेकर अपनी चिंताएं जताता रहा है। जुलाई में ओमान के तटपर इसराइल से जुड़े एक टैंकर पर एक ड्रोन हमला हुआ था जिसमें एक बृतानी सुरक्षागार्ड और रोमानियाई चालकदल के एक सदस्य की मौत हो गई थी। इसके लिए इरान को जिम्मेदार ठहराया गया लेकिन इरान ने इससे इंकार किया था। मध्यपूर्व में इरान की गत्विधियों की आलोचना में सौधी अरब सबसे ज्यादा मुखर रहा है। खास तोर पर 2015 में सौधी के क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान के रक्षा मंत्री बनने पर। लेकिन 14 सितंबर 2019 को कुछ ऐसा हुआ है कि सौधी अरब के रणीति कारों की रणीती पूरी तरह से बदल गई। सौधी अरब के दो बड़े तेल सयंतों बकीक और खुरैस पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया गया। इससे सौधी अरब के तेल उत्पादन पर बड़ा असर पड़ा और पूरी दुनिया में तेल की कीमतों में उच्छाला गया। यमन के हूती विद्लोहियों ने इस हमले की जिम्मेदारी ली लेकिन तेल सयंतों पर गिराई गई मिसाइल उत्तरी इलाके से छोड़ी गई थी और जाच में सामने आया कि उन्हें दक्षडी इराक में इरान समर्थित मिलीशिया गुट ने छोड़ा था। इस हमले का संदेश साफ था कि इरान अगर चाहे तो सौधी अरब और उसके सहयोगियों को बुरी तरहे नुक्सान पहुचा सकता है उनकी अर्थ्यव्यवस्था को बड़ा जटका दे सकता है। इसे में दोनों देश टक्राओं के बावजूद शान्ती बनाये रखने के रास्ते तलाश रहे हैं।